Hello everyone, this is Ajay Shukla, faculty of English language at Target with Alok. तो जैसा कि आपको पता है कि लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने प्रीपोजिशन के बहुत सारे कॉन्सेप्ट को कवर किया था। आज के इस सेशन में हम प्रीपोजिशन के जो अन्य कॉन्सेप्ट्स होंगे उनको एक एक करके हम कवर करेंगे और साथ ही साथ ये भी देखेंगे कि एक्चुअल में प्रीपोजिशन दो तरीके से हम लोग पढ़ते हैं। एक तो रूल बेस्ड प्रीपोजिशंस होते हैं, तो जिसमें हम पढ़ ही रहे थे लगातार कि भाई एमंग में क्या होता है, इसी तरीके से बिटवीन के क्या यूजेस हैं, एमंग्स के क्या यूजेस हैं, बिफोर, इन फ्रंट ऑफ, इन और एट के बारे में हमने देखा था। आज के इस सेशन में सबसे पहले तो हम बचे हुए जितने भी प्रीपोजिशंस होंगे उनको कवर करेंगे और फिर एक अलग वैरायटी के प्रीपोजिशंस पढ़ेंगे जिसको एक्चुअल में हम फिक्स प्रीपोजिशन के अंतर्गत रखते हैं। जब मैं बात करता हूँ फिक्स प्रीपोजिशन तो इसका मतलब ये होगा कि कुछ स्पेसिफिक वर्ड्स होंगे, चाहे हम उन, उनको वर्ब का नाम दे दें या फिर हम उनको एडजेक्टिव का नाम दे दें या फिर नाउन का नाम दे दें, तो इसका मतलब नाउन भी हो सकते हैं, वर्ब भी हो सकते हैं या अन्य कोई शब्द होते हैं जहां पे उनके साथ कुछ विशेष तरह के प्रीपोजिशन को हमेशा यूज किया जाता है। तो आइए एक एक करके बचे हुए कॉन्सेप्ट को पहले कवर करते हैं। तो अब देखेंगे यहीं पे हम सिंस और फॉर के बारे में। तो यहाँ पे एक वर्ड है अपने पास सिंस, ठीक है, सिंस, और दूसरे को हम बोलेंगे फॉर। अब पहले समझ लेते हैं सिंस और फॉर के मतलब को। तो जब हम सिंस की बात करते हैं तो इसका यूज किसी भी सेंटेंस में पॉइंट ऑफ टाइम के लिए होता है, पॉइंट ऑफ टाइम। तो इसका मतलब जब भी आप पॉइंट ऑफ टाइम की बात करेंगे यानी समय बिंदु की बात करेंगे तो वहां पे हम सिंस को फॉलो करेंगे। यहीं पे अगर इसकी बात करें तो ये हमेशा पीरियड ऑफ टाइम के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। इसका यूज हमेशा किसके लिए होगा, तो जवाब होगा इसका यूज हमेशा पीरियड ऑफ टाइम के लिए यूज होगा। अब since for period of time के लिए यूज किया जाता है। एग्जाम्पल के माध्यम से हम समझते हैं कि आखिर यहाँ पे पीरियड ऑफ टाइम और पॉइंट ऑफ टाइम में डिफरेंसेस क्या है। जब आप पॉइंट ऑफ टाइम की बात करते हैं तो वहां पे हमेशा जो समय होता है वो फिक्स्ड होता है। फिक्स्ड का मतलब क्या निकला कि जैसे आप किसी भी दिन का आप नाम ले लीजिए, जैसे आपने संडे बोला तो संडे एक पर्टिकुलर दिन है कि नहीं। इसी तरीके से आपने 1 जनवरी बोला तो 1 जनवरी एक पर्टिकुलर डेट है, तो आप बोलेंगे बिल्कुल सही। मैंने कहा सन 2005, तो सन 2005 एक पर्टिकुलर ईयर है, तो ये सब किसको डिनोट करेंगे, तो जवाब होगा ये पॉइंट ऑफ टाइम को रिप्रेजेंट करने का काम करते हैं। यानी हम कह सकते हैं यहाँ पे सिंस, सिंस 2005 ये होगा। इसी तरीके से हम कह सकते हैं सिंस मंडे ये। इसी तरीके से हम बोल सकते हैं since, since nine o'clock, since nine o'clock, ठीक है, एक्सेट्रा। अब फॉर के बारे में अगर हम देखें तो जैसे अब मैंने कहा फॉर और यहाँ पे मैंने लिख दिया 3 डेज, ये फॉर 3 डेज मैंने लिख दिया, ठीक है। उसी तरीके से मैंने कहा for many years, for many years, ये हो गया। इसी तरीके से मैंने बोला for a long time, for a long time, ये हो जाएगा, ठीक है, एक्सेट्रा मैंने लिख दिया। अब जब ड्यूरेशन का मतलब ये होता है कि जिससे पॉइंट ऑफ टाइम के बारे में रिप्रेजेंट ना हो, मतलब आपने बोला फॉर थ्री डेज यानी तीन दिनों से। अब तीन दिनों से जब आप बोलेंगे तो क्या एक्चुअल में तीन दिन की एक ड्यूरेशन बताई गई है, ये तो पता नहीं है कब से, लेकिन तीन दिन की बात हुई है। अब तीन दिन किसको डिनोट करेगा, तो जवाब निकलेगा ये ड्यूरेशन को रिप्रेजेंट करेगा। वहीं पे मैंने कहा फॉर मेनी ईयर्स यानी लंबे समय से। अब लंबा समय किसको रिप्रेजेंट करेगा, तो ऑफकोर्स ये भी ड्यूरेशन को रिप्रेजेंट करने का काम करेगा। यहीं पे आपने बोला फॉर ए लॉन्ग टाइम, तो ये भी एक लंबे समय को डिनोट करने का काम करता है। दूसरी बात ये मैं बताना चाहूंगा कि जैसे अपने पास सिंस फॉर होता है तो जनरली आप किसी भी टेंस में आप यूज करते हैं, लेकिन इनका यूज जब भी एप्लीकेशन की बात होती है तो इनका यूज कहाँ पे किया जाता है, तो जनरली इसका यूज चाहे आप प्रेजेंट परफेक्ट की बात करें, ठीक है, प्रेजेंट परफेक्ट की बात करें, प्रेजेंट परफेक्ट हो गया। इसी तरीके से प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, ठीक है, present perfect continuous, perfect continuous की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है, हाँ, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस की बात हो गई। अब इसी तरीके से पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस आप लिख सकते हैं, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, ये देखिए पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस मैंने यहाँ पे लिख दिया, ठीक। होप करता हूँ ये आप समझ गए होंगे। अब यहीं पे एक पॉइंट मैं और नोट डाउन करवाना चाहूंगा आपको कि जब भी, अ, जैसे फ-, अ, फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस की बात किया जाए तो फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में फ्यूचर परफेक्ट, ठीक है, कॉन्टिन्यूअस की जब मैं बात करूंगा परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में, ठीक है, थोड़ा सा आपको दिमाग लगाने की जरूरत है। यानी फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस की अगर हम बात करेंगे तो यहां पर जहां पे आप सिंस का यूज करते हैं तो सिंस के स्थान पे आप हमेशा प्रेफरेंस देंगे फ्रॉम को। यानी जब भी अगर फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस की बात किया जाएगा तो वहां पे सिंस न यूज करके बल्कि सिंस के स्थान पे आप फ्रॉम को प्रेफर करेंगे। जैसे मैं एग्जांपल देता हूं तब आप इस चीज को अच्छे से समझ पाएंगे। जैसे मैंने कहा, ठीक है, मैंने कहा they will be, they will be, will be, okay, will have been, they will have been, ठीक है, they will have been, have been, ठीक है, मैंने कहा they will have been doing, ठीक है, this work, this work, अब यहाँ पे जनरली आपको एग्जामिनर देगा सिंस 2025। अब ये देखिए, मैंने कहा they will have been doing this work, ठीक है। अब मैंने क्या लिखा, सिंस 2025 मैंने लिख दिया। अब यहाँ पे करना क्या है कि आपने देखा कि will have been ये शैल have been का अगर यूज किया गया है तो ये जनरल सा स्ट्रक्चर होता है कि will have been या शैल have been के साथ आईएनजी का यूज करते हैं, तो ये आइडेंटिफिकेशन कहलाती है फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस की। अब यहाँ पे जो सिंस वर्ड दिया गया है, सिंस को आप रिप्लेस कर देंगे किससे, फ्रॉम से आप रिप्लेस करेंगे, ठीक है। ये किससे रिप्लेस किया जाएगा, तो जवाब निकलेगा कि सिंस को आप रिप्लेस कर देंगे फ्रॉम से। इसी तरीके से कुछ एग्जाम्पल और हो जाए, ठीक है। मैंने कहा दे, ठीक है, have been, ठीक है, they have been staying here, they have been staying here, okay, for many years, for many years. अब ये ड्यूरेशन की बात कर दी गई है यहाँ पे, मतलब they have been staying here, वो यहाँ लंबे समय से स्टे किए हुए हैं, अर्थात रुके हुए हैं। They have been staying here for many years, ये किसकी बात हुई है, तो यहाँ पे अगेन आपका जवाब निकलेगा कि यहाँ पे ड्यूरेशन की बात की गई है। तो किसी भी सेंटेंस में अगर हम ड्यूरेशन की बात करेंगे तो ड्यूरेशन के लिए हमेशा फॉर को प्रेफर किया जाता है, सिंस का किसी भी स्थिति में यूज नहीं करेंगे। अब यहाँ पे सिंस के स्थान पे मैंने क्या यूज किया, फ्रॉम। एक सिंस का भी एग्जाम्पल देख लेते हैं। मैंने कहा, ठीक है, मैंने कहा students, students had been, had been, students had been, ठीक है, वेटिंग, वेटिंग, ठीक है, फॉर you, ठीक है, students had been waiting for you since, since 5 P M, ठीक है, सिंस 5 पी एम। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने क्या लिखा कि students had been waiting for you, है ना, सिंस 5 पी एम, मतलब विद्यार्थी आपका इंतजार कर रहे थे कितने बजे से, तो जवाब निकलेगा 5 बजे से। तो यहाँ पे students had been waiting for you since 5 P M, ये आपका पॉइंट ऑफ टाइम से रिलेटेड एग्जाम्पल हो गया, ये आपका ड्यूरेशन से रिलेटेड है, अगेन ये आपका पॉइंट ऑफ टाइम से ही रिलेटेड एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे लिख दिया। होप करता हूँ सिंस और फॉर की जो कंडीशन है आपको यहाँ पे समझ में आ गई होगी। एक चीज़ और बताना चाहूँगा, जैसे फ्रॉम की ही बात मैंने कर दी तो फ्रॉम के बारे में एक चीज़ ऐड कर लीजिए। जनरली जो होता है फ्रॉम की अगर हम बात करते हैं तो फ्रॉम जब भी आता है तो ये टू आता है इसके साथ, इसी तरीके से टिल आता है और आप इसी तरीके से अंटिल का यूज़ करते हैं। यानी जब भी किसी भी सेंटेंस में आप फ्रॉम का यूज़ करते हैं तो इसके साथ टू टिल अंटिल का यूज़ कर दिया जाता है। अब ये क्या होता है, इसका अर्थ हिंदी में देखें तो ये से और ये तक के अर्थ में यूज़ किया जाता है। और जनरली ये किसके सेंस में यूज़ किया जाता है, तो इसका यूज़ हमेशा समय बताने के संदर्भ में आप यूज़ करेंगे। यानी टाइम को डिनोट करना हो तो आप फ्रॉम के साथ टू टिल अंटिल का यूज़ कर देते हैं समय बताने के लिए। जैसे आप कहते हैं ना कि from Monday to Friday, from आप लिख सकते हैं मंडे, मैंने यहाँ लिखा मंडे टू फ्राइडे, ये देखिए मैंने क्या लिखा, फ्रॉम मंडे टू फ्राइडे। इसी तरीके से फ्रॉम, फ्रॉम ठीक है, five A M to nine A M, ये देखिए ये यहाँ पे, इसका मतलब ये सोर्स पॉइंट हो गया, कब से स्टार्ट हुआ और कब अंत हुआ। यानी आपने बोला फ्रॉम मंडे टू फ्राइडे, इसका मतलब सोमवार से शुक्रवार तक। यहीं पे आप देखेंगे from five A M to nine A M, इसका मतलब पाँच ए एम से नौ ए एम तक। अब इसके यहाँ पे टू के स्थान पे आप टिल का भी यूज कर सकते हैं, टिल के स्थान पे आप अंटिल का भी यूज कर सकते हैं। मतलब आप दिए गए तीनों में से किसी का एक का यूज किया जा सकता है। ये तीन यहाँ पे लिखे हैं, तीनों में से किसी एक का आप यूज कर सकते हैं। एक चीज और यहाँ पे नोट डाउन करने की जो जरूरत है कि आप टिल और अंटिल का यूज, ठीक है, टिल और अंटिल की जब हम बात करेंगे तो टिल और अंटिल का यूज, ठीक है, तक के अर्थ में, ठीक है, तक के अर्थ में बिना फ्रॉम के भी यूज किया जा सकता है, जबकि टू का यूज अकेले नहीं किया जा सकता। जैसे मैं समझाता हूं, फिर से समझिएगा। अगर आप किसी भी सेंटेंस में आप चाहते हैं टिल और अंटिल का प्रयोग तक के अर्थ में अर्थात समय बताने के लिए यूज करना चाहते हैं तो बिना फ्रॉम के, तो ऑफकोर्स आप बिना फ्रॉम के तक के अर्थ में आप टिल और अंटिल का यूज कर सकते हैं, जबकि यहाँ पे टू का प्रयोग किसी भी स्थिति में अकेले नहीं किया जाएगा। और ये किसके कॉन्टेक्स्ट में बात की जा रही है, समय के। यानी समय जब आपको बताना हो तो समय के कॉन्टेक्स्ट में आप टू का प्रयोग कभी भी अकेले नहीं करेंगे, जबकि टिल और अंटिल का प्रयोग किया जा सकता है। जैसे एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझिए, मैं ऐसे बोल सकता हूं जैसे ही, ठीक है, will, he will stay with me, with me, ये देखिए he will stay with me till, ठीक है, टिल मैंने कहा नेक्स्ट टिल नेक्स्ट फ्राइडे, ठीक है। अब ये सेंटेंस हो गया। मैंने कहा कि he will stay with me, he will stay with me till next Friday. अब टिल के स्थान पे आप क्या यूज कर सकते हैं, तो आप चाहें तो यहाँ पे अनटिल का भी यूज कर सकते हैं। यानी आप ऐसे बोलेंगे he will stay with me till next Friday, he will stay with me until next Friday. अब किसी भी स्थिति में आप टू का यूज यहाँ पे नहीं करेंगे, यानी ये भी सही है और ये भी सही है। तो चाहे आप टिल का यूज करिए चाहे अनटिल, लेकिन किसी भी स्थिति में इस एक्सप्रेशन या इस सेंटेंस के साथ आप कभी भी टू का यूज नहीं करेंगे। बस यही बताने का अर्थ था। इसका अर्थ ये निकलेगा कि he will stay with me till next Friday आपने बोला तो ये बिल्कुल सही है। He will stay with me till next Friday का मतलब है कि वो मेरे साथ, ठीक है, अगले फ्राइडे तक ठहरेगा या रुकेगा। होप करता हूं ये आपको फ्रॉम के साथ टू टिल अनटिल की कंडीशन को आपको समझ में आ गई होगी, यहां तक कोई भी समस्या नहीं बनी होगी। इसी तरीके से अगेन देखिए, एक वर्ड होता है टू, ठीक है। अब टू की जब हम बात करेंगे तो टू का यूज होता है डेस्टिनेशन के लिए, ठीक है। यहाँ पे जब भी किसी भी सेंटेंस में हम टू की बात करेंगे तो टू का यूज किसके लिए होगा, डेस्टिनेशन के लिए। अब डेस्टिनेशन या फिर हम कह सकते हैं एम के लिए, ठीक है। या तो आप डेस्टिनेशन बोलिए या तो आप कह सकते हैं एम के लिए। अब यहाँ पे जब भी मैंने कहा कि डेस्टिनेशन या एम अर्थात लक्ष्य के लिए, तो ये लक्ष्य के लिए किसका, इसका मतलब ये होगा कि जो भी आपका लक्ष्य होगा, जो भी आपका गंतव्य होता है या जो भी आपका स्थान होगा, तो स्थान के कॉन्टेक्स्ट में आप हमेशा टू का यूज करते हैं। अब जनरली क्या होता है, अगर किसी भी सेंटेंस में, जैसे अगर आप वर्ब के रूप में गो का यूज करते हैं या फिर गेट का यूज करते हैं, कम का आप यूज कर दें, इसी तरीके से रिटर्न का आप यूज कर दें, रिटर्न का, इसी तरीके से सेंड का यूज कर दें। अब ये कुछ वर्ब हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाती हैं। तो अगर कहीं भी go get come return send का आप यूज करें, है ना, go get come return send का आप यूज करते हैं, और इनका यूज एक्चुअल में किसके लिए किया जाए, यानी प्लेस के लिए, यानी सेंटेंस में आप इनका यूज करते हैं अगर प्लेस को बताने के लिए, तो ऐसी स्थिति में इनके साथ प्रीपोजिशन टू को फॉलो किया जाएगा, ठीक है। इनके साथ हमेशा प्रीपोजिशन टू का यूज होगा। जैसे कि अगर मैं कुछ एक्सप्रेशन के माध्यम से बताऊं, ठीक है, मैंने कहा a lot of, a lot of, ठीक है, लॉट ऑफ पीपल, ये देखिए a lot of people come to, ठीक है, कम टू महाराष्ट्र, ठीक है, महाराष्ट्र ठीक है, in search of, in search of, ठीक है, jobs, in search of jobs every year, every year, ठीक है। ये देखिए, a lot of people come to Maharashtra, okay, in search of jobs every year, ये बोला जा रहा है। अब इस सेंटेंस को आप देखेंगे तो जनरली एग्जामिनर होगा, मान लीजिए एग्जामिनर ऐसे दे सकता है, टू को अंडरलाइन कर दिया, <coughs> ठीक है। अब यहाँ पे ऑप्शन दे देगा इनको, दूसरा ऑप्शन दे देगा एट का, तीसरा दे देगा आपको बाई का, और चौथा दे देगा नो इंप्रूवमेंट, ठीक है, नो इंप्रूवमेंट का ऑप्शन दे देगा, इंप्रूवमेंट, ठीक। चौथा ऑप्शन जो हो गया वो नो इंप्रूवमेंट का हो गया। अब आप काफी लोग क्या करेंगे कि यहाँ पे इन लगा देंगे, क्योंकि जैसे ही यहाँ पे देखेंगे महाराष्ट्र तो उनको लगेगा कि महाराष्ट्र है तो जहां भी हम कभी भी किसी भी राज्य की बात करते हैं, तो कल के लेक्चर में मैंने बताया था कि जब भी आप किसी भी राष्ट्र की बात करते हैं या फिर आप कैपिटल की बात करते हैं या फिर मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ की बात करते हैं या राज्य की बात करते हैं, तो ऐसी स्थिति में जनरली उनके साथ हम इनको यूज़ करते हैं। तो बड़े स्थानों के नाम के साथ इनकी स्थिति बन जाती है। तो जैसे ही लोग महाराष्ट्र देखेंगे तो उनके दिमाग में यही होगा कि इनकी कंडीशन बनेगी, जबकि यहाँ पे कम को देखना होगा, यानी वर्ड अपने पास क्या है, कम। अब अगर कम आया है तो इसका मतलब यहाँ पे टू की स्थिति जो है सही है। मैंने कहा a lot of people come to Maharashtra in search of jobs, ठीक है, in search of jobs every year, मतलब प्रत्येक वर्ष बहुत सारे लोग जो है जॉब की तलाश में महाराष्ट्र आते हैं। ये आप यहाँ पे देखेंगे तो नो इंप्रूवमेंट की भी स्थिति बन जाएगी, ना तो इन आएगा, ना तो एट, ना ही बाई की स्थिति बनेगी, है ना। मैंने एक एग्जांपल और लिखा, मैंने कहा प्लीज सेंड, प्लीज सेंड, ठीक है, प्लीज सेंड, और यहां पे मैंने लिखा this parcel, ठीक है, मैंने कहा प्लीज सेंड this parcel, ठीक। अब यहां पे लिख सकते हैं टू कनाडा, ये लिख दिया मैंने। मैंने कहा please send this parcel to कहां पे, तो आप बोलेंगे कनाडा, तो ना तो इन आएगा, ना तो एट, ना तो बाई, कुछ भी नहीं आएगा। आप केवल बोलेंगे please send this parcel to Canada, यानी यहाँ पे टू की स्थिति क्या हुई, तो आपका जवाब होगा टू वाली कंडीशन यहाँ पे सही है, बिल्कुल सही है। अगले की बात कर लेते हैं कुछ और पॉइंट। अगर मान लीजिए लीव और स्टार्ट वर्ड का यूज कर दिया जाए, किसका, तो आपका जवाब हो लीव या फिर आप स्टार्ट वर्ड की बात कर लें, ठीक है। ये अपने पास दो वर्ड है, लीव और स्टार्ट। अगर किसी भी सेंटेंस में आप लीव और स्टार्ट की बात करते हैं, और ये भी किसके लिए आए, प्लेस के लिए, ठीक है, ये किसके लिए हो, तो जवाब हो इनका भी यूज अगर आप प्लेस के लिए करते हैं तो हमेशा ख्याल रखिएगा, यहां पे अगर आएंगे तो इनके साथ, इन दो वर्ड के साथ फॉर का यूज होगा। इनके साथ किसकी कंडीशन बनेगी, तो यहाँ पे फॉर का यूज किया जाएगा। तो लीव और स्टार्ट के साथ अगर डेस्टिनेशन को पॉइंट आउट आप करना चाहते हैं या स्थान का नाम दिया गया हो, तो ये दो वर्ड जब भी कहीं भी सेंटेंस में आएंगे तो डेस्टिनेशन के अगर पॉइंट ऑफ व्यू से आप यूज करेंगे इनका, तो इनके साथ ऐसी स्थिति में टू का यूज ना करके आप हमेशा फॉर के यूज को प्रेफर करेंगे। तो जैसे मैंने कहा लेटस, ये देखिए मैंने कहा लेटस, ठीक है, अब यहां पे लिख दिया लीव, ठीक है, अब यहां पे आप लिखेंगे फॉर द स्टेशन, ये देखिए ये हुआ यहाँ पे किसकी स्थिति बनी, तो मैंने कहा let us leave for the station, यानी यहाँ पे जो फॉर की कंडीशन है ये बन जाएगी, तो let us leave for the station बन जाएगा। इसी तरीके से मैंने कहा अगला पॉइंट अगर मैं बताऊं, मैंने कहा he has, he has, he has left, ठीक है, he has left for okay Mumbai, ये हो गया, he has left for Mumbai हो गया। तो यहाँ पे लीव का थर्ड फॉर्म लेफ्ट हो गया, फिर इसके साथ भी क्या होगा, फॉर की स्थिति बन जाएगी, ठीक है। हाँ, मैंने कहा let us, let us start for, start for, यहाँ पे आप लिख सकते हैं दिल्ली, ठीक। तो होप करता हूँ ये भी आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे फॉर की स्थिति बन गई है। तो ये कुछ छोटी-छोटी चीज़ें हैं जहाँ पे आपको दिमाग में, आ, ये सब पॉइंट्स को रखना ज़रूरी है। एक चीज़ और याद रखिएगा कि यहाँ पे एक वर्ड है होम, ठीक है। जनरली जो होता है होम शब्द के पहले, यानी अपने पास होम वर्ड है तो इसके साथ आप प्रीपोजिशन टू का यूज नहीं करेंगे। ध्यान देना है आपको, मैंने क्या बोला, जनरली होम वर्ड के पहले प्रीपोजिशन टू का यूज नहीं किया जाता। होम शब्द की बात हो रही है, यानी अगर किसी भी सेंटेंस में होम वर्ड को अगर दिया गया हो तो होम वर्ड के साथ इन जनरल हम किसी भी स्थिति में प्रीपोजिशन टू को नहीं यूज करेंगे। बट अब ऐसे समझिएगा, अगर किसी भी सेंटेंस में होम वर्ड के साथ पॉजेसिव एडजेक्टिव का यूज किया गया हो, मतलब आप कह सकते हैं कि वर्ड होम आए, ठीक है, और होम के पहले क्या आए, पॉजेसिव एडजेक्टिव, ठीक है, यहाँ पे पॉजेसिव एडजेक्टिव की कंडीशन को मैंने रख दिया हो, ठीक है, होम वर्ड के पहले अगर यहाँ पे पॉजेसिव एडजेक्टिव की स्थिति रख दी गई हो, पॉजेसिव एडजेक्टिव की स्थिति यहाँ पे रख दी गई हो, तो जब पॉजेसिव एडजेक्टिव आ जाएगा तो आप इसके पहले टू का यूज कर सकते हैं, ठीक है। अगर होम शब्द के साथ पॉजेसिव एडजेक्टिव की स्थिति को रख दिया गया हो तो ऐसी स्थिति में आप एक्चुअल में पॉजेसिव एडजेक्टिव के ठीक पहले प्रीपोजिशन टू का यूज कर सकते हैं। अब बहुत लोगों को हो सकता है दिक्कत हो रही हो कि सर मुझे पता ही नहीं पॉजेसिव एडजेक्टिव क्या है, तो इन शॉर्ट आप पॉजिटिव एडजेक्टिव को समझ लीजिए। जैसे आपने ज़रूर देखा होगा, ये वर्ड होता है माई, इसी तरीके से आवर होता है, योर होता है, ठीक है, हिज होता है, हर होता है। तो इस तरीके के जितने भी वर्ड्स होते हैं उनको हम पॉजेसिव एडजेक्टिव के नाम से जानते हैं। इसका मतलब ये निकला कि अगर माई, योर, हिज, हर ये कहीं भी अगर होम शब्द के पहले आए हों तो ऐसी स्थिति में आप प्रीपोजिशन टू का यूज कर सकते हैं। किसके पहले? यानी होम शब्द के पहले, अर्थात पॉजेसिव एडजेक्टिव के पहले किया जा सकता है। अब जैसे एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं, आप ऐसे नहीं कह सकते हैं कि ही वेंट टू, ठीक है, वेंट टू आप होम, आप ऐसे बोलेंगे तो ये गलत हो जाएगा। आप ऐसे नहीं बोलेंगे, यानी ही वेंट टू होम अगर आप बोलते हैं तो ये गलत हो जाएगा। इसका सही क्या होना चाहिए? तो आप बोलेंगे ही वेंट होम, केवल आप इतना लिख देंगे ही वेंट और होम, तो ये सही हो जाएगा, ठीक है, ये सही होगा। और ये भी सही हो जाएगा अगर आप ऐसे बोलते हैं he went to his home, he went to his home, आप ऐसे अगर बोलते हैं तब पर भी ये सही माना जाएगा। यानी आप कह सकते हैं he went to his home, ये क्या है, तो करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। होप करता हूँ ये लाइन समझ में आ रही होगी। तो यहाँ पे हिज आया है, यानी होम शब्द के पहले क्या है, तो आप पाएंगे यहाँ पे हिज है, और हिज की स्थिति बन गई तो इसीलिए यहाँ पे प्रीपोजिशन टू आएगा। तो he went to his home ये करेक्ट हो जाएगा, ही वेंट होम ये भी करेक्ट आ जाएगा, यानी प्रीपोजिशन टू नहीं आया। लेकिन आप अगर ऐसे बोलेंगे ही वेंट टू होम तब ये गलत होगा। तो ही वेंट टू होम गलत, ही वेंट होम ये बिल्कुल सही है, ये क्योंकि टू नहीं आया। और यहाँ पे अच्छा फिर से समझिए, आप अगर ऐसे बोलते तब पर भी गलत हो जाएगा, यानी ही वेंट, ठीक है, अब आप ऐसे बोलते हैं ही वेंट his home तब पर भी गलत हो जाएगा, ठीक है, ये तब पर भी गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अब तो होमवर्क के पहले हिज आ गया, होम वर्ड के पहले ये एक्चुअल में तो हिज आ गया, अब हिज आ ही गया है तो इसके साथ टू लगाने की, यानी आप कह सकते हैं टू लगाने की कंडीशन अब बन गई है। तो आपने अगर टू नहीं लगाया तब पर भी ये सेंटेंस क्या होगा, गलत होगा। तो ये कह सकते हैं ही वेंट his home ये गलत है, ही वेंट टू होम ये गलत है, ही वेंट होम सही है, he went to his home ये भी सही माना जाएगा। तो होप करता हूं ये यहाँ पे इतनी कंडीशन आपको बढ़िया से समझ में आ गई होगी, कोई भी डाउट या कंफ्यूजन नहीं बनी होगी। अगले पॉइंट के बारे में डिस्कस करते हैं जो अन्य कहीं ना कहीं जरूरी है। अब देखिए यहाँ पे एक वर्ड अपने पास है अगेंस्ट, ठीक है, एक यहाँ पे वर्ड है अगेंस्ट है। अब अगेंस्ट की अगर हम बात करें कि अगेंस्ट है क्या, तो एक तो आपको पता ही है अपोजिशन का सेंस देगा, ये कंट्रावेंशन के सेंस देने के लिए विरोध के सेंस में हम यूज करते हैं, विरोध के लिए, है ना। एक तो यूज होता है विरोध के लिए, ये आपको पता ही है।
विरोध के लिए, यानी किसी भी सेंटेंस में अगर आप विरोध का भाव प्रकट करना चाहते हैं तो विरोध के लिए है ना, इन कंट्रावेंशन ऑफ, ठीक है, इन कंट्रावेंशन ऑफ के सेंस में यूज कर सकते हैं। आप चाहे तो लिख सकते हैं इन कंट्रावेंशन ऑफ, ठीक है, हाँ, इन कंट्रावेंशन ऑफ के सेंस में आप यूज कर सकते हैं, ठीक, इन कंट्रावेंशन ऑफ के सेंस में हम इसका यूज कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे इन कंट्रावेंशन ऑफ के सेंस में हम यूज कर सकते हैं। अब पॉइंट दूसरा क्या निकलता है, प्रेसिंग ऑन के सेंस में, प्रेसिंग ऑन। अच्छा समझिएगा प्रेसिंग ऑन का अर्थ क्या होता है। प्रेसिंग ऑन, अब मैं इसको ब्रैकेट में लिख दे रहा हूं, से लगकर, से लगकर, ठीक है, लगकर, या फिर आप कह सकते हैं से सटकर, से सटकर, ठीक है। अब इसका अर्थ देख लीजिए, आखिर इसका भाव क्या निकलेगा। जब आप किसी भी सेंटेंस में, मैंने क्या बोला विरोध के लिए, तो इन कंट्रावेंशन ऑफ हुआ, आपने कहा ठीक है। यहाँ पे प्रेसिंग ऑन का मतलब क्या होगा, से लगकर या से सटकर है, ये ट है, ठीक है, से ट, ठीक। अब जनरली देखेंगे तो पहला वाला एक्सप्रेशन सबको पता है कि जैसे विरोध का भाव प्रकट करना हो तो विरोध के भाव को प्रकट करने के सेंस में हम एग्जैक्टली यूज कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मैंने कहा कि आपको कभी भी अपने परिवार के खिलाफ नहीं जाना चाहिए, इसका मतलब परिवार के खिलाफ, यहाँ पे परिवार के विरोध में, या विरोध के लिए, या परिवार के खिलाफ, या के विरुद्ध, आप चाहे तो के खिलाफ या के विरुद्ध भी लिख सकते हैं। यहाँ पे चाहे तो, यहाँ पे जगह नहीं तो मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ के खिलाफ, ठीक है, के खिलाफ, ठीक है, या के विरुद्ध, या के विरुद्ध, ये मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, है ना। तो परिवार के खिलाफ या के विरुद्ध का भाव प्रकट करने के लिए। इसी तरीके से अगर अगले पॉइंट की मैं बात करूं कि के खिलाफ या के विरुद्ध का मतलब ये तो समझ में आ गया। जैसे ही आप, मैंने कहा मेरा मित्र ही मेरे खिलाफ चुनाव लड़ रहा है, किसके खिलाफ, मेरे खिलाफ, तो इसका मतलब मेरा मित्र ही मेरे खिलाफ चुनाव लड़ रहा है, तो यहाँ पे किसका सेंस दे रहा है, तो जवाब निकलेगा यहाँ पे के खिलाफ या के विरुद्ध का भाव प्रकट करने के लिए। वहीं पे अगर अगला देखेंगे तो ये लिखा है प्रेसिंग ऑन। इस पॉइंट को समझना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जब आप प्रेसिंग ऑन बोलते हैं तो प्रेसिंग ऑन का मतलब है कि जब कोई चीज किसी चीज से सट कर मौजूद हो, जैसे अगर मैं ही हूं तो मैं इस बोर्ड से सट करके अगर मौजूद हो जाऊं, इस बोर्ड से सट करके अगर मैं खड़ा हो जाऊं, तो ये किसका सेंस देगा, से लगकर या से सट कर। कोई व्यक्ति है, मान लीजिए अक्सर देखते हैं दरवाजे से कोई व्यक्ति सट करके खड़ा हो जाए, तो दरवाजे से अगर सट करके खड़ा हो जाए तो आप किसका यूज करेंगे, अगेंस्ट का। ऐसे ही आप जैसे मान लीजिए कि बोरी आप देखते हैं खलिहान वगैरह से गेहूं है, चावल है, गेहूं है, धान है, इन सभी की बोरियां आती हैं तो इनको दीवार से हमेशा सटा करके रख दिया जाता है। तो इसका मतलब ये प्रेसिंग ऑन का सेंस दे रहा है। सीढ़ी वगैरह होती है, चाहे आप देखिए बांस की सीढ़ी होती है या फिर लोहे की सीढ़ी हो, तो आप उसको क्या करते हैं, सटा करके कहाँ पे रख देते हैं, तो आपका जवाब होगा सटा करके दीवार से रख दी जाती है। तो पॉइंट ये निकल के आ रहा है कि जब कोई चीज़, ठीक है, जब कोई चीज़ आ किसी चीज़ से सट करके मौजूद हो तो वहाँ पे अगेंस्ट का यूज़ करते हैं। जैसे आप देखिए क्रिकेट खेल के आते हैं तो बैट को आप ऐसे ज़मीन पे नहीं रख देते, किसी चीज़ से आप सटा करके रख देते हैं। तो इसका मतलब क्या निकला, वहाँ पे प्रेसिंग ऑन का सेंस देगा। तो जब कभी भी सेंटेंस में प्रेसिंग ऑन का यूज़ तब आप करेंगे जब कोई चीज़ किसी चीज़ से लग करके ये सट करके मौजूद हो। तो होप करता हूँ ये लाइन आपको समझ में ज़रूर आ रही होगी, यहाँ तक कोई भी डाउट या फिर कंफ्यूजन नहीं बना होगा। जैसे मैं बोल रहा हूँ, मैंने कहा, मैंने कहा you should not do anything, you should, ये सेंटेंस समझिएगा। मैंने कहा you should not do, not do anything, ठीक है। मैंने कहा you should not do anything against your family, against, against your family, your family, ये देखिए, ठीक है। यहाँ पे you should not do anything against your family, मैंने कहा आपको कोई भी चीज अपने परिवार के खिलाफ नहीं करना चाहिए। You should not do anything against your family. अगला पॉइंट समझिएगा, मैंने कहा why are you, why are you, ठीक है, why are you taking, okay, taking this decision, this decision, okay, decision against me, against me, ये हो गया, ठीक है। मैंने कहा why are you taking this decision against me, मैंने कहा आप इस डिसीजन को मेरे खिलाफ क्यों ले रहे हैं, why are you taking this decision against me, ये यहाँ पे अगेंस्ट की कंडीशन बन गई। फिर मैंने कहा, मैंने कहा प्लीज, प्लीज, ठीक है, put this bag, this bag against the wall, against, okay, the wall, the wall हो गया, ठीक है। इसी तरीके से अगला देख लीजिए, he was leaning against the table, he was leaning, okay, यहाँ पे he was leaning against, against the table, the table. ये देखिए यहाँ पे मैंने कहा he was leaning against, leaning का मतलब होता है झुका होना, तो he was leaning against the table, ये हो गया अगेंस्ट की कंडीशन। तो he was leaning against the table की कंडीशन बनी। यहाँ पे देखेंगे अगेंस्ट the wall हुआ, यहीं पे आप देखेंगे अगेंस्ट मी की कंडीशन बन जाएगी। तो होप करता हूं ये लाइन क्लियर हो गई होगी। <coughs> सॉरी, ओके, अगले की बात करते हैं, नेक्स्ट पॉइंट। तो होप करता हूं ये लाइन आपको बढ़िया से क्लियर हो गई होगी, यहां तक कोई दिक्कत नहीं हुई होगी, है ना। चलिए अगला देख लेते हैं, नेक्स्ट पॉइंट जो अगेन इंपॉर्टेंट है। अक्रॉस वर्ड है अपने पास, ठीक है, अक्रॉस। अब इसका मतलब क्या होगा, अपोजिट साइड के सेंस में यूज करते हैं, के पार। जैसे आप बोलते हैं ना के पार, या <coughs> सॉरी के उस पार, के उस पार, ठीक है। ये देखिए आप के पार या के उस पार के सेंस में यूज करेंगे, तो के पार या के उस पार के सेंस में, या फ्रॉम वन साइड, ठीक है, from one side, one side okay to another. ये देखिए, ठीक, मुझे लगता है ये लाइन समझ गए होंगे। मैंने क्या बोला यहाँ पे देखिए, फ्रॉम वन साइड एक हो गया टू अनदर, इसको हिंदी में बोले तो एक ओर से, एक ओर से, एक ओर से दूसरी ओर, दूसरी ओर, ठीक है। मैंने कहा एक ओर से दूसरी ओर, या, या एक छोर से दूसरी छोर, या एक छोर से, से दूसरी छोर, दूसरी छोर, ठीक है, ये हो गया ये पॉइंट। यानी एक ओर से दूसरी ओर या एक छोर से दूसरी छोर के सेंस में हम यूज करते हैं। इसका अर्थ क्या निकलेगा मैं समझाता हूं। जैसे आप कहते हैं, सपोज करिए यहां पे आपने भाई बना दिया ये लाइन है, ठीक है, ये चलिए इसको मान लीजिए एक तो कंडीशन समझ लेते हैं कि ये सड़क है, ठीक है, इसको मैंने क्या कर दिया, ये सड़क है, ठीक। अब आप देखेंगे अपोजिट साइड में मान लीजिए एक व्यक्ति यहाँ पे खड़ा हुआ है, ठीक, एक व्यक्ति यहाँ पे खड़ा हुआ है, ठीक। अब वो आप यहाँ पे हैं और एक व्यक्ति जो है यहाँ पे है, या आप अपने को ही ले सकते हैं कि आप यहाँ पे हैं। तो जब आप यहाँ पे इधर आना चाहते हैं तो इसका मतलब क्या है, डेफिनेटली आप दूसरी साइड में आप आना चाहते हैं, है ना, अपोजिट साइड। तो इधर से आप पहुंचेंगे एक किनारे से दूसरे किनारे, यानी एक छोर के रोड का इधर है और एक छोर क्या है, इधर है। तो जब आप मूव करते हुए जाएंगे तो एक ओर से दूसरी ओर का सेंस निकलेगा। हाँ, वहीं पे अगर मान लीजिए थोड़ी देर के लिए यहाँ पे आपने इसी बात को डिनोट कर दिया ऐसे कि भाई ऐसे ही केबल है, यहाँ पे लाइन खींची है और यहाँ पे आप एक किनारे से का कॉन्सेप्ट लेते हैं और इस लाइन को आप थोड़ी देर के लिए हटा दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ी देर के लिए मैंने इसको क्या किया, ये यानी यहाँ पे हटा दिया। अब जब दूसरी ओर का सेंस दे रहे हैं, मतलब आप कोई एक स्टेटमेंट बोलना चाहते हैं जिससे ये केवल पता चले कि दूसरी ओर का भाव प्रकट करना है। जैसे मैंने कहा नदी के उस पार, सड़क के उस पार, गांव के उस पार, पहाड़ी के उस पार, शहर के उस पार, है ना, देश के उस पार, समुद्र के उस पार। इसका मतलब क्या है कि दूसरी ओर का सेंस दे रहा है, के उस पार का सेंस दे रहा है। तो के उस पार के सेंस में भी आप अक्रॉस का यूज करेंगे। जैसे आप बोर्ड का ही एग्जाम्पल ले लीजिए, ले लीजिए, तो मैंने कहा भाई आप बोर्ड के एक किनारे से दूसरे किनारे तक अगर लाइन खींचने की बात की जाए तो एक किनारा तो नीचे से शुरू होगा कि नहीं, तो आप बोलेंगे बिल्कुल। तो इसका मतलब पॉइंट ए यहां से होगा, अब पॉइंट बी यहां तक पहुंचेगा, ये बात सही हुई। तो यहां पर भी आप किसका यूज करेंगे, अक्रॉस का। जैसे नदी को ही आप ले लीजिए, नदी हो तालाब हो, तो नदी के एक किनारे से दूसरे किनारे या एक घाट से दूसरे घाट की बात करते हैं कि नहीं। मान लीजिए एक घाट इधर है और दूसरी ओर दूसरा घाट है, तो अगर कोई व्यक्ति यहां से एक घाट से या एक किनारे से, से तैरना शुरू करे और दूसरे किनारे पे पहुंचे, या यूं कहें अपोजिट साइड में जो दूसरा किनारा होगा वहां पे पहुंचे, तो इसका मतलब एक छोर से दूसरा छोर होगा कि नहीं, तो आप बोलेंगे बिल्कुल होगा। तो इन सभी का कॉन्सेप्ट देना हो तो आप प्रत्येक दशा में आप अक्रॉस को प्रेफर करेंगे, ठीक है। यहाँ पे किसकी कंडीशन बनेगी, तो जवाब होगा वहां पे अक्रॉस की स्थिति हमेशा बन जाएगी। तो होप करता हूं ये लाइन आप समझ में आ गया होगा आपको। मैंने कहा देयर, ठीक है, there is a tree, a tree, ये मैंने कहा देयर इज अ ट्री और यहां पे लिख दिया अक्रॉस, ठीक है, there is a tree across, across, ठीक है, अक्रॉस, ठीक है, द रोड, ठीक है, ये मैंने यूज कर दिया, there is a tree across the road. फिर मैंने कहा can you swim, can you swim, ठीक है, can you swim across, across the river, the river, ये देखिए यहाँ पे कंडीशन बन गई, ठीक है। मैंने कहा can you swim across the river की कंडीशन बन गई। There is a tree across the road, मतलब सड़क के उस पार एक पेड़ है। मैंने कहा can you swim across the river, क्या आप नदी को पार कर सकते हैं या नदी के उस पार जा सकते हैं, तो एक छोर से दूसरी छोर का सेंस यहाँ पे दे रहा है।
ठीक है, तो मुझे लगता है यस ये पॉइंट को आप समझ गए होंगे, यहाँ तक कोई भी दिक्कत नहीं हुई होगी, यहाँ तक सारे पॉइंट्स को क्लियर कर दिया मैंने, है ना, ये पॉइंट आपको क्लियर हो गए होंगे। अब इसी तरीके से अगर हम अगले पॉइंट की बात करते हैं, जैसे प्रीपोजिशन बाई को ही आप देख लीजिए, बाई। अब जैसे ही बाई की बात करते हैं तो बाई को वॉइस के कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखेंगे तो आप लिख सकते हैं पैसिव वॉइस में, ठीक है, इन पैसिव वॉइस। जैसे यहाँ पे मैंने लिख दिया in passive voice, in passive voice, in passive voice, ठीक है, इन पैसिव वॉइस। अच्छा, ये पैसिव वॉइस का मतलब क्या है कि जब आप किसी भी सेंटेंस को एक्टिव से पैसिव वॉइस में चेंज करते हैं, अगर सेंटेंस एक्टिव में है तो एक्टिव से पैसिव वॉइस में अगर चेंज करना हो तो जो नया वाला ऑब्जेक्ट होता है, नए वाले ऑब्जेक्ट के पहले आप क्या यूज करेंगे, तो जवाब मिलेगा बाई। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं बाई, ठीक है, अब प्लस यहाँ पे मैंने लिखा ऑब्जेक्ट, और कौन सा ऑब्जेक्ट होगा, तो जवाब होगा नए वाला ऑब्जेक्ट, ठीक है। यानी सेंटेंस को एक्टिव वॉइस से पैसिव वॉइस में अगर चेंज करना हो तो जो नया वाला ऑब्जेक्ट होगा उसके पहले बाई की स्थिति बनेगी, ठीक है। वहीं पे दूसरे पॉइंट को अगर हम डिनोट करना चाहें और क्या होगा, जैसे अगर आपको कहीं भी सेंटेंस में व्हीकल्स की बात करा जाए, ठीक है, यानी यातायात के जो साधन होते हैं, तो आप व्हीकल्स की बात करें, ठीक, व्हीकल्स की अगर हम बात करते हैं तो व्हीकल्स के पहले भी आप यूज करेंगे। जैसे मैं अगर डिनोट करता हूं तो आप बाई कार बोलते हैं, ठीक है, इसी तरीके से आप बाई बस बोलते हैं, ये इसी तरीके से बाई ट्रक बोलते हैं, होता है कि नहीं? तो आप बोलेंगे बिल्कुल होता है। तो इसका मतलब जितने भी यातायात के साधन होते हैं तो यातायात के साधनों के पहले भी हम यूज करते हैं। यहीं पे अगर रास्ता बताना हो, अर्थात वे मार्ग बताना हो, ठीक है, अगर आप किसी भी सेंटेंस में आप मार्ग की बात करते हैं, है ना, रास्ते की बात करें तो रास्ते के कॉन्टेक्स्ट में भी हम यूज करते हैं किसका, बाई का। तो आप बोलेंगे यहाँ पे लिख सकते हैं बाई रोड लिख सकते हैं, ठीक है, इसी तरीके से आप लिख सकते हैं बाई रोड, आप इसी तरीके से बाई वाटर, है ना, ये बाई सी लिख सकते हैं। मैं यहाँ पे बाई सी लिख देता हूँ, समुद्री मार्ग, है ना, ये हो गया, ठीक। बाई एयर आप लिख सकते हैं, ये बाई एयर हो गया। माध्यम बताना हो किसी भी सेंटेंस में, आप मीडियम की बात किया जाए या बोले तो माध्यम बताना हो, तो अगर आप माध्यम को रिप्रेजेंट करना चाहते हैं, ठीक है, तो किसी भी सेंटेंस में अगर माध्यम बताना हो तो माध्यम के पहले भी यूज करते हैं। जैसे आप कह सकते हैं, ठीक है, बाय ड्राफ्ट, ठीक है, ये हो गया। इसी तरीके से बाई चेक आप बोल सकते हैं, ये माध्यम है, बाई चेक आप बोल सकते हैं। इसी तरीके से बाई ईमेल आप बोल सकते हैं, बाई ईमेल आप बोल सकते हैं, ठीक, ईमेल एक्सेट्रा हुआ कि नहीं, तो आप बोलेंगे बिल्कुल। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर कहीं भी मीडियम की भी बात हो, है ना, बाई चेक, यानी इसका मतलब ये है कि जैसे आपने कहा कि भाई ये ऐसा है, मैंने अपनी जो सैलरी है वो चेक से रिसीव की, कैसे रिसीव की, तो आप बोलेंगे बाई चेक, तो ये क्या है, बाई चेक हो गया। बाई ड्राफ्ट आपने बोल दिया, बाई ईमेल हो गया। तो जब भी आप सेंटेंस में कहीं भी आप एक्चुअल में माध्यम को डिनोट करना चाहते हैं तो माध्यम के लिए भी आप बाई का यूज करते हैं। इसी तरीके से अगला अगर बात करें नेक्स्ट क्या हो सकता है, तो यहाँ पे तो मैंने माध्यम बोल दिया, माध्यम के अलावा भी आप यूज कर सकते हैं, जैसे कहीं भी मेजरमेंट की बात हो या फिर रेट की बात करते हैं, रेट अगर हो, ठीक है, वेट अगर हो, रेट वेट, ठीक है, वेट। इसी तरीके से आप मेजरमेंट भी बोल सकते हैं, मेजरमेंट हो गया, ठीक है, एक्सेट्रा, इनके साथ भी आप यूज कर सकते हैं। जैसे मैं कह सकता हूं यहाँ पे बाई द किलो आप बोल सकते हैं, बाई द किलो हो सकता है। इसी तरीके से आप लिख सकते हैं बाई द, ठीक है, द ग्राम आप लिख सकते हैं। इसी तरीके से आप बोल सकते हैं बाई द लीटर आप, ठीक है, बाई द लीटर हो सकता है। तो ये भी आप इन स्थिति में यूज कर सकते हैं, एक्सेट्रा मैं लिख दे रहा हूँ, ठीक है, एक्सेट्रा हो गया। तो ये जहां भी ये सब पॉइंट्स को आप रखते हैं तो इन पॉइंट्स के साथ भी आप आवश्यकता अनुसार बाई का यूज कर सकते हैं। आइए कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं, तो इन एग्जाम्पल के माध्यम से इस चीज को क्लियर कर पाते हैं। यानी ये पॉइंट है, पैसिव वॉइस में अगर सेंटेंस को बनाना हो तब आप यूज कर सकते हैं। व्हीकल्स यातायात के साधनों की बात किया जाए तब पर भी आप बाइक यूज करते हैं। इसी तरीके से अगर आप कहीं भी मार्ग बताना हो तब पर भी आप बाइक यूज करते हैं। माध्यम बताना हो, किसी भी सेंटेंस में आप मीडियम को रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो मीडियम के कॉन्टेक्स्ट में भी आप बाइक यूज करते हैं। यहाँ पे आप वेट हो, रेट हो, है ना, दर हो, भार हो या फिर मापन को आप डिनोट करना चाहते हैं तब पर भी आप बाई को आवश्यकता अनुसार यूज कर सकते हैं। अगर एग्जाम्पल देखें इसको, जैसे एग्जाम्पल की बात मैंने किया, मैंने कहा, ठीक है, मैंने कहा दिस क्वेश्चन, ठीक है, दिस क्वेश्चन, ठीक है, this question has been, has been, मैंने कहा सॉल्व्ड, ठीक है, बाय मी। ये देखिए मैंने कहा this question has been solved by me, ये क्वेश्चन जो है मेरे द्वारा सॉल्व किया गया है। किसके द्वारा, तो जवाब होगा मेरे द्वारा। तो this question has been solve by me, यहाँ पे मी के पहले क्या है, बाई, तो यहाँ पे इसका मतलब ये पैसिव वॉइस के स्ट्रक्चर है, यहाँ पे ये पैसिव वॉइस का स्ट्रक्चर कहलाएगा। ऐसे ही आप कह सकते हैं, मैंने कहा gold is, gold is sold, ठीक है, सोल्ड बाय द ग्राम, ये बाय द ग्राम आपने बोला, ये हो गया। मैंने कहा gold is sold by the gram हो गया। इसी तरीके से और भी आप कह सकते हैं, ठीक है। हाँ, मैंने कहा ही रीच देयर, ठीक है, ही reached, reached there by car, by car, ठीक है। हाँ, मैंने कहा I got this information, this information, मैंने कहा I got this information by email, by email हो गया, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे मैंने कहा I got this information by email, मतलब मुझे, मैं इस इंफॉर्मेशन को ईमेल के माध्यम से पाया हूँ, ठीक। तो किसके माध्यम से पाया, तो आप बोलेंगे ईमेल के माध्यम से। तो ये, ये माध्यम बताया जा रहा है, यहाँ पे व्हीकल की बात हो रही है, इसी तरीके से यहाँ पे मेजरमेंट या वेट रेट की बात हो रही है, और यहाँ पे सेंटेंस को एक्टिव वॉइस से पैसिव वॉइस में चेंज करने की बात की गई है। मतलब ये निकला कि अगर जितने भी पॉइंट्स मैंने यहाँ पे लिखे हैं वो पॉइंट्स कहीं भी सेंटेंस में आ जाते हैं, मार्ग या फिर व्हीकल्स की बात करते हैं, कुछ भी आ जाए तो आप प्रत्येक दशा में प्रीपोजिशन बाय की स्थिति को हमेशा आप कंक्लूड करेंगे। तो होप करता हूं ये पॉइंट आप हमेशा याद रखेंगे, इन पे किसी भी प्रकार के डाउट्स या कंफ्यूजन नहीं होंगे। आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बोले तो एमटीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से they are very important. MTS के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना ये सफिशियंट है, जितने भी पॉइंट्स मैंने बताए they are enough. अब अभी भी कुछ प्रीपोजिशंस बचे हुए हैं जिनको नेक्स्ट लेक्चर में समझेंगे, यानी वो तो प्रीपोजिशन को हम समझेंगे ही जो बचे हुए हैं, साथ ही साथ फिक्स प्रीपोजिशन की भी कंडीशंस को हम समझेंगे। पूरा नहीं, जो काम काम के होंगे, जो आपके एमटीएस में बन सकते हैं या फिर क्वेश्चन बनते ही हैं, उनको भी हम एक एक करके जानेंगे और समझेंगे। ये भी देखेंगे कि आखिर किस तरीके से वहां पे क्वेश्चंस बनते हैं। अभी कुछ कंडीशंस जैसे मेक ऑफ, मेक फ्रॉम की कंडीशन बची है, यहाँ पे एबव या ओवर क्या होता है, इसी तरीके से अंडर और बिलो में क्या डिफरेंसेस हैं, ये सभी को आप समझेंगे। O F, O double F में क्या डिफरेंसेस हैं, तो इन सभी प्रीपोजिशन को हम समझेंगे और इनके यूजेस के बारे में समझेंगे। साथ ही साथ फिक्स प्रीपोजिशन के जो बचे हुए कॉन्सेप्ट्स होंगे, या यूं कहें कि फिक्स प्रीपोजिशन जो इंपॉर्टेंट जितने भी पॉइंट्स होंगे फिक्स प्रीपोजिशन से, उनको भी हम समझेंगे एक एक करके। वही केवल इंपॉर्टेंट शब्दों को ही देखेंगे कि कब लुक के साथ इनटू होगा तब क्या निकलेगा अर्थ, लुक के साथ आफ्टर आएगा तब उसकी मीनिंग क्या होगी, तो उन सभी मीनिंग या उन कॉन्सेप्ट को एक एक करके समझेंगे। फिर प्रीपोजिशन से जितने भी आप क्वेश्चंस बना सकते हैं उनको आप करेंगे, आपसे क्वेश्चन छूटने वाले नहीं होंगे। यानी आप ये कह सकते हैं कि तीन लेक्चर में आपका प्रीपोजिशन एमटीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से पूरा वाइंड अप हो जाएगा, उसमें आप हर प्रकार के क्वेश्चंस का सॉल्व करने में कैपेबल हो पाएंगे। तो आज के लिए इतना ही, फिर नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.